ओम क्लीम कृष्णाय नमः। पद्म पुराण की कथा सुनने वाले सभी भक्तों का आज की कथा में हार्दिक स्वागत है। भगवान श्री हरि विष्णु और माता लक्ष्मी की कृपा सदैव आप और आपके समस्त परिवार पर बनी रहे। इससे पहले के सभी अध्याय सुनने के लिए आप सभी दर्शकों का बहुत बहुत धन्यवाद। और अब आप सुनेंगे आज का अध्याय, लेकिन आज का अध्याय सुनने से पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए और कमेंट बॉक्स में राधे राधे जरूर लिख दीजिए। और अगर आपको ये कथा पसंद आती है तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। और अब भगवान श्री हरि विष्णु का ध्यान करके आज की पावन कथा का प्रारंभ करते हैं। भीष्म जी ने पूछा, हे विप्रवर, मनुष्य को भी देवत्व, सुख, राज्य, धन, यश और विजय, भोग, आरोग्य, आयु, विद्या, लक्ष्मी, पुत्र, बंधु वर्ग एवं सब प्रकार के मंगल की प्राप्ति कैसे हो सकती है? कृपा करके आप मुझे ये बताने की कृपा कीजिए। भीष्म जी के इस प्रश्न का उत्तर देते हुए पुलस्त्य जी ने कहा, हे राजन, इस पृथ्वी पर ब्राह्मण सदा ही विद्या आदि गुणों से युक्त और श्री संपन्न होता है, अर्थात धन धान्य से समृद्ध होता है। तीनों लोकों और प्रत्येक युग में ब्राह्मण देवता नित्य पवित्र माने गए हैं। ब्राह्मण देवताओं का भी देवता है। संसार में उसके समान दूसरा कोई नहीं है। वह साक्षात धर्म की मूर्ति है और इस पृथ्वी पर सबको मोक्ष प्रदान करने वाला है। ब्राह्मण सब लोगों का गुरु, पूज्य और तीर्थ स्वरूप मनुष्य है और ब्रह्मा जी ने उसे सब देवताओं का आश्रय बनाया है। पूर्व काल में नारद जी ने इसी विषय को ब्रह्मा जी से इस प्रकार पूछा था, हे ब्राह्मण, किसकी पूजा करने पर भगवान लक्ष्मीपति प्रसन्न होते हैं? ब्रह्मा जी बोले, जिस पर ब्राह्मण प्रसन्न होते हैं उस पर भगवान श्री विष्णु भी प्रसन्न हो जाते हैं। अतः ब्राह्मणों की सेवा करने वाला मनुष्य पर ब्रह्म परमात्मा को प्राप्त होता है। ब्राह्मण के शरीर में सदा ही श्री विष्णु का निवास होता है। इसलिए जो दान, मान और सेवा आदि के द्वारा प्रतिदिन ब्राह्मणों की पूजा करता है, उसके द्वारा मानो शास्त्रीय विधि के अनुसार उत्तम दक्षिणा से युक्त सौ यज्ञों का अनुष्ठान हो जाता है। जिसके घर पर आया हुआ विद्वान ब्राह्मण निराश नहीं लौटता, उसके संपूर्ण पापों का नाश हो जाता है तथा वह अक्षय स्वर्ग को प्राप्त हो जाता है। पवित्र देश काल में सुपात्र ब्राह्मण को जो धन दान दिया जाता है उसे अक्षय ही जानना चाहिए। वह जन्म जन्मांतरों में भी फल देता रहता है। ब्राह्मणों की पूजा करने वाला मनुष्य कभी दरिद्र, दुखी और रोगी नहीं होता। जिस घर आंगन में ब्राह्मणों की चरण धूलिप पवित्र एवं शुद्ध होते रहते हैं, ऐसे घर पुण्य क्षेत्र के समान माने जाते हैं। उन्हें यज्ञ कर्म के लिए श्रेष्ठ माना जाता है। भीष्म, पूर्व काल में ब्रह्मा जी के मुख से पहले ब्राह्मण का प्रादुर्भाव हुआ था, फिर उसी मुख से जगत की सृष्टि और पालन के हेतु वेद प्रकट हुए थे। अतः विधाता ने समस्त लोगों की पूजा ग्रहण करने के लिए और समस्त यज्ञों के अनुष्ठान के लिए ब्राह्मण के ही मुख में वेदों को समर्पित किया। पितृयज्ञ अर्थात श्राद्ध तर्पण, विवाह, अग्निहोत्र, शांति कर्म तथा सब प्रकार के मांगलिक कार्यों में ब्राह्मण ही सदा उत्तम माने गए हैं। ब्राह्मण के ही मुख से देवता हव्य का और पितर कव्य का उपभोग करते हैं। ब्राह्मण के बिना दान, होम और बलि सब निष्फल हो जाते हैं। जहां ब्राह्मण को भोजन नहीं दिया जाता, वहां असुर, प्रेत, दैत्य और राक्षस भोजन करते हैं। अतः दान, होम आदि में ब्राह्मण को बुलाकर भोजन अवश्य कराना चाहिए और उन्हीं से सब कर्म भी कराना चाहिए। उत्तम देशकाल में और उत्तम पात्र को दिया हुआ दान दस लाख गुना और अधिक फलदायक होता है। ब्राह्मण को देखकर श्रद्धापूर्वक उसको प्रणाम करना चाहिए, क्योंकि ब्राह्मण के आशीर्वाद से मनुष्य की आयु बढ़ती है और वह चिरजीवी होता है। ब्राह्मण को देखकर उसे प्रणाम न करने से, ब्राह्मण के साथ द्वेष रखने से तथा उसके प्रति अश्रद्धा करने से मनुष्य की आयु क्षीण होती है, उनके धन और ऐश्वर्य का नाश हो जाता है तथा परलोक में भी उनकी दुर्गति होती है। ब्राह्मण का पूजन करने से आयु, यश, विद्या और धन की वृद्धि होती है तथा मनुष्य श्रेष्ठ दशा को प्राप्त होता है, इसमें तनिक भी संदेह नहीं है। जिन घरों में ब्राह्मण के चरणोदक से कीच नहीं होती, जहां वेद और शास्त्रों की ध्वनि नहीं सुनाई देती और जो घर तर्पण और ब्राह्मणों के आशीर्वाद से वंचित रहते हैं, वे श्मशान के समान हैं। नारद जी ने पूछा, पिताजी, कौन सा ब्राह्मण अत्यंत पूजनीय है? ब्राह्मण और गुरु के लक्षण का यथावत वर्णन कीजिए। तब ब्रह्मा जी ने कहा, हे वत्स, श्रोत्रिय और सदाचारी ब्राह्मण की नित्य ही पूजा करनी चाहिए। जो उत्तम व्रत का पालन करने वाला और पापों से मुक्त है, वह मनुष्य तीर्थ स्वरूप है। उत्तम श्रोत्रिय कुल में भी उत्पन्न होकर जो वैदिक कर्म का अनुष्ठान नहीं करता, वह पूजित नहीं होता तथा असत क्षेत्र अर्थात मातृकुल में जन्म लेकर भी जो वेदानुकूल कर्म करता है, वह पूजा के योग्य है। जैसे महर्षि वेद व्यास और ऋष्यशृंग, विश्वामित्र यद्यपि क्षत्रिय कुल में उत्पन्न है, तथापि अपने सत्कर्मों के कारण वे मेरे ही समान हैं। इसलिए बेटा, तुम पृथ्वी के तीर्थ स्वरूप श्रोत्री आदि ब्राह्मणों के लक्षण सुनो। इनके सुनने मात्र से ही सब पापों का नाश हो जाता है। ब्राह्मण के बालक को जन्म से ब्राह्मण ही समझना चाहिए। संस्कारों से उसकी द्विज की संज्ञा होती है तथा विद्या पढ़ने से वह भी प्रणाम धारण करता है। इस प्रकार जन्म, संस्कार और विद्या, इन तीनों से युक्त होना श्रोत्रिय का लक्षण है। जो विद्या, मंत्र तथा वेदों से शुद्ध होकर तीर्थ स्नानादि के कारण और भी पवित्र हो गया, वह ब्राह्मण परम पूजनीय माना गया है। और जो सदा भगवान श्री नारायण में ही भक्ति रखता है, जिसका अंतःकरण शुद्ध है, जिसने अपनी इंद्रियों और क्रोध को जीत लिया है, जो सब लोगों के प्रति समान भाव रखता है, जिसके हृदय में गुरु, देवता और अतिथि के प्रति भक्ति है, जो पिता और माता की सेवा में लगा रहता है और जिसका मन पराई स्त्री में कभी सुख नहीं अनुभव करता, जो सदा पुराणों की कथा कहता और धार्मिक उपाख्यानों का प्रसार करता है, उस ब्राह्मण के दर्शन करने मात्र से प्रतिदिन अश्वमेध आदि यज्ञों का फल प्राप्त होता है। जो प्रतिदिन स्नान, ब्राह्मणों का पूजन तथा नाना प्रकार के व्रतों का अनुष्ठान करने से पवित्र हो गया है तथा जो गंगा जी के जल का सेवन करता है, उसके साथ वार्तालाप करने से ही उत्तम गति की प्राप्ति हो जाती है। जो शत्रु और मित्र दोनों के प्रति दया भाव रखता है, सब लोगों के साथ समत्व का बर्ताव करता है। दूसरों का धन और जंगल में पड़ा हुआ तिनका भी नहीं चुराता, काम और क्रोध आदि दोषों से मुक्त है, जो इंद्रियों के वश में नहीं होता। यजुर्वेद में वर्णित चतुर्वेदमयी शुद्ध तथा चौबीस अक्षरों से युक्त त्रिपदा गायत्री का प्रतिदिन जप करता है तथा उसके भेदों को जानता है, वह ब्रह्म पद को प्राप्त हो जाता है। नारद जी ने पूछा, पिताजी, गायत्री का क्या लक्षण है? उसके प्रत्येक अक्षर में कौन सा गुण है तथा उसकी कुक्षी, चरण और गोत्र का क्या निर्णय है? इस बात को भी स्पष्ट रूप से बताइए। तब ब्रह्मा जी बोले, हे वत्स, गायत्री मंत्र का छंद गायत्री और देवता सविता निश्चित किए गए हैं। गायत्री देवी का वर्ण शुक्ल, मुख अग्नि और ऋषि विश्वामित्र हैं। ब्रह्मा जी उनके मस्तक स्थानीय हैं। उनकी शिखा रुद्र और हृदय श्री विष्णु है। उनका उपनयन कर्म में विनियोग होता है। गायत्री देवी सांख्यायन गोत्र में उत्पन्न हुई हैं। तीनों लोक उनके तीन चरण हैं। पृथ्वी उनके उदर में स्थित है। पैर से लेकर मस्तक तक शरीर के 24 स्थानों में गायत्री के 24 अक्षरों का न्यास करके द्विज ब्रह्मलोक को प्राप्त हो जाता है तथा प्रत्येक अक्षर के देवता का ज्ञान प्राप्त करने से विष्णु का सायुज्य मिलता है। अब मैं गायत्री का दूसरा निश्चित लक्षण बतलाता हूँ। वह अठारह अक्षरों का यजुर्मंत्र है। अग्नि शब्द से उसका आरंभ होता है और स्वाहा से हकार पर उसकी समाप्ति हो जाती है। जल में खड़े होकर इसका सौ बार जप करना चाहिए और इससे करोड़ों पातक और उपपातक नष्ट हो जाते हैं तथा जप करने वाला पुरुष ब्रह्म हत्यादि पापों से मुक्त होकर मेरे लोक को प्राप्त हो जाता है। यह मंत्र इस प्रकार है। ओम अग्निर्वाक्पुंसी यजुर्वेदेन जुष्टा सोम पिब स्वाहा। इसी प्रकार विष्णु मंत्र, माहेश्वर महामंत्र, देवी महामंत्र, सूर्य मंत्र, गणेश मंत्र तथा अन्यान्य देवताओं के मंत्रों का जप करने से भी मनुष्य पाप रहित होकर उत्तम गति को पाता है। जिस किसी कुल में उत्पन्न हुआ ब्राह्मण भी यदि जप पारायण हो तो वह साक्षात ब्रह्म स्वरूप है।
उसका यत्नपूर्वक पूजन करना चाहिए। ऐसे ब्राह्मण को प्रत्येक पर्व पर विधिपूर्वक दान देना चाहिए। इससे दाता को करोड़ों जन्मों तक अक्षय पुण्य की प्राप्ति होती है। जो ब्राह्मण स्वाध्याय पारायण होकर स्वयं पढ़ता और दूसरों को पढ़ाता है और संसार में द्विजातियों, यहाँ धर्म, सदाचार, श्रुति, स्मृति, पुराण संहिता तथा धर्म संहिता का श्रवण कराता है, वह इस पृथ्वी पर भगवान श्री विष्णु के समान है। मनुष्यों और देवताओं का भी पूज्य है। उस तीर्थ स्वरूप और निष्पाप ब्राह्मण का बल अक्षय हो जाता है। उसका आदरपूर्वक पूजन करके मनुष्य श्री विष्णु धाम को प्राप्त होता है और जो द्विज गायत्री के प्रत्येक अक्षर का उसके देवता सहित अपने शरीर में न्यास करके प्रतिदिन प्राणायाम पूर्वक उसका जप करता है, वह करोड़ों जन्मों के किए हुए संपूर्ण पापों से छुटकारा पा जाता है। इतना ही नहीं, वह ब्रह्म पद को प्राप्त होकर प्रकृति से परे हो जाता है। इसलिए नारद, तुम प्राणायाम सहित गायत्री का जप किया करो। नारद जी ने पूछा, हे ब्राह्मण, प्राणायाम का क्या स्वरूप है? गायत्री के प्रत्येक अक्षर के देवता कौन कौन हैं तथा शरीर के किन किन अवयवों में उनका न्यास किया जाता है? हे तात, इन सभी बातों का क्रमशः वर्णन कीजिए। ब्रह्मा जी बोले, प्रत्येक देहधारी के गुह्य देश में अपान और हृदय में प्राण रहता है, इसलिए गुदा को संकुचित करके पूरक क्रिया के द्वारा अपान वायु के साथ संयुक्त करें, तत्पश्चात वायु को रोककर कुंभक करें और उसके बाद रेचक की क्रिया के द्वारा वायु को बाहर निकालें। पूरक आदि प्रत्येक क्रिया के साथ तीन तीन बार प्राणायाम मंत्र का जप करना चाहिए। द्विज को तीन प्राणायाम करके गायत्री का जप करना उचित है। इस प्रकार जो जप करता है उसके महापातकों की राशि भी भस्म हो जाती है तथा दूसरे दूसरे पातक भी एक एक करके मंत्रोच्चारण से नष्ट हो जाते हैं। जो प्रत्येक वर्ण के देवता का ज्ञान प्राप्त करके अपने शरीर में उसका न्यास करता है, वह ब्रह्म भाव को प्राप्त होता है। उसे मिलने वाले फल का वर्णन नहीं किया जा सकता। बेटा, प्रत्येक अक्षर के जो जो देवता हैं उसका वर्णन करता हूँ, सुनो। इन अक्षरों का जप करने से द्विज को फिर जन्म नहीं लेना पड़ता। प्रथम अक्षर के देवता अग्नि, दूसरे के वायु, तीसरे के सूर्य, चौथे के वियत अर्थात आकाश, पांचवें के यमराज, छठे के वरुण, सातवें के बृहस्पति, आठवें के पर्जन्य, नवें के इंद्र, दसवें के गंधर्व, ग्यारहवें के पूषा, बारहवें के मित्र, तेरहवें के त्वष्टा, चौदहवें के वसु, पंद्रहवें के मरुदगण, सोलहवें के सोम, सत्रहवें के अंगिरा, अठारहवें के विश्वदेव, उन्नीसवें के अश्विनी कुमार, बीसवें के प्रजापति, इक्कीसवें के संपूर्ण देवता, बाईसवें के रुद्र, तेईसवें के ब्रह्मा और चौबीसवें के श्री विष्णु है। इस प्रकार चौबीस अक्षरों के ये चौबीस देवता माने गए हैं। गायत्री मंत्र के इन देवताओं का ज्ञान प्राप्त कर लेने पर संपूर्ण वांग्मय अर्थात वाणी के विषय का बोध हो जाता है। जो इन्हें जानता है वह सब पापों से मुक्त होकर ब्रह्म पद को प्राप्त होता है। विज्ञ पुरुष को चाहिए कि अपने शरीर के पैर से लेकर सिर तक चौबीस स्थानों से पहले गायत्री के अक्षरों का न्यास करें। तत् का पैर के अंगूठे में, स का गुल्फ अर्थात घुट्टी में, वी का दोनों पिंडलियों में, तू का घुटनों में, वर का जांघों में और रे का गुदा में, न्य का अंडकोश में, म का कटी भाग में, भ का नाभिमंडल में, ऋगो का उदर में, दे का दोनों स्तनों में, व का हृदय में, स्व का दोनों हाथों में, धी का मुंह में, म का तालु में, ह्रीम का नासिका के अग्रभाग में, धी का दोनों नेत्रों में, यो का दोनों भहुओं में, यो का ललाट में, नह का मुख के पूर्व भाग में, प्र का दक्षिण भाग में, चो का पश्चिम भाग में और द का मुख के उत्तर भाग में न्यास करें। फिर यात का मस्तक में न्यास करके सर्वव्यापी स्वरूप से स्थित हो जाएं। धर्मात्मा पुरुष इन अक्षरों का न्यास करके ब्रह्मा, विष्णु और शिव का स्वरूप हो जाता है। वह महायोगी और महाज्ञानी होकर परम शांति को प्राप्त होता है। हे नारद, अब संध्या काल के लिए एक और न्यास बतलाता हूँ, उसका भी यथार्थ वर्णन सुनो। ओम भूः, इसका हृदय में न्यास करके ओम भुवः का सिर में न्यास करें। फिर ओम स्वः का शिखा में, ओम तत्सवितुर्वरेण्यम का समस्त शरीर में, ओम भर्गो देवस्य धीमहि इसका नेत्रों में तथा ओम धियो यो नः प्रचोदयात् का दोनों हाथों में न्यास करें। तत्पश्चात ओम आपो ज्योति रसोमृतम ब्रह्म भूर्भुवः स्वरोम का उच्चारण करके जल स्पर्श करने मात्र से द्विज पापों से शुद्ध होकर श्रीहरि को प्राप्त हो जाता है। इस प्रकार व्याहृति और बारह ओंकारों से युक्त गायत्री का संध्या के समय कुंभक क्रिया के साथ तीन बार जप करके सूर्योपस्थान काल में जो चौबीस अक्षरों की गायत्री का जप करता है वह महाविद्या का अधीश्वर होता है और ब्रह्मपद को प्राप्त करता है। व्याहृतियों सहित इस गायत्री का पुनः न्यास करना चाहिए। ऐसा करने से द्विज सब पापों से मुक्त होकर श्री विष्णु के सायुज्य को प्राप्त हो जाता है। न्यास विधि यह है। ओम भू पादाभ्याम का उच्चारण करके दोनों चरणों का स्पर्श करें। इसी प्रकार ओम भुवा जानुभ्याम कहकर दोनों घुटनों का, ओम स्वः कटियाम कहकर कटी भाग का और ओम मह नाभि का उच्चारण करके नाभि स्थान का, ओम जन हृदय कहकर हृदय का, ओम तपः करियो बोलकर दोनों हाथों का, ओम सत्यम ललाटे का उच्चारण करके ललाट का तथा गायत्री मंत्र का पाठ करके शिखा का स्पर्श करना चाहिए। सब बीजों से युक्त इस गायत्री को जो जानता है वह मानो चारों वेदों का योग तथा तीनों प्रकार के वाचिक, उपांशु और मानसिक जप का ज्ञान रखता है। जो इस गायत्री को नहीं जानता वह शूद्र से भी अधम माना गया है। उस अपवित्र ब्राह्मण को पितरों के निमित्त किए हुए पार्वण श्राद्ध का दान नहीं देना चाहिए।
और उसे कोई भी तीर्थ स्नान का कोई भी फल नहीं मिलता। उसका किया हुआ समस्त शुभ कर्म निष्फल हो जाता है। उसकी विद्या, धन, संपत्ति, उत्तम जन्म, द्विजत्व तथा जिस पुण्य के कारण उसे वह सब कुछ मिला है, वह भी व्यर्थ होता है। ठीक उसी तरह जैसे कोई पवित्र पुष्प किसी गंदे स्थान में पड़ जाने पर काम में लेने योग्य नहीं रह जाता। मैंने पूर्व काल में चारों वेदों और गायत्री की तुलना की थी। उस समय चारों वेदों की अपेक्षा गायत्री ही गुरुतर सिद्ध हुई है, क्योंकि गायत्री मोक्ष देने वाली मानी गई है। गायत्री दस बार जपने से वर्तमान जन्म के, सौ बार जपने से पिछले जन्म के तथा एक हजार बार जपने से तीनों युगों के पाप नष्ट कर देती हैं। जो सवेरे और शाम को रुद्राक्ष की माला पर गायत्री का जप करता है, वह निस्संदेह चारों वेदों का फल प्राप्त कर लेता है। जो द्विज एक वर्ष तक तीनों समय गायत्री का जप करता है, उसके करोड़ों जन्मों के उपार्जित पाप भी नष्ट हो जाते हैं। गायत्री के उच्चारण मात्र से पाप राशि से छुटकारा मिल जाता है, मनुष्य शुद्ध हो जाता है तथा जो द्विज श्रेष्ठ प्रतिदिन गायत्री का जप करता है, उसे स्वर्ग और मोक्ष की प्राप्ति होती है। जो नित्य प्रति वासुदेव मंत्र का जप और भगवान श्री विष्णु के चरणों में प्रणाम करता है, वह मोक्ष का अधिकारी हो जाता है। जिसके मुख में भगवान वासुदेव के स्तोत्र और उनकी उत्तम कथा रहती है, उसके शरीर में पाप का लेश मात्र भी नहीं रहता। वेद शास्त्रों का अवगाहन करने, उनके विचार में संलग्न रहने से गंगा स्नान के समान फल प्राप्त हो जाता है। लोक में धार्मिक ग्रंथों का पाठ करने वाले मनुष्यों को करोड़ों यज्ञों का फल मिलता है। हे नारद, मुझमें ब्राह्मणों के गुणों का पूरा पूरा वर्णन करने की शक्ति नहीं है। ब्राह्मणों के सिवा दूसरा कौन देहधारी है जो विश्व स्वरूप हो? ब्राह्मण श्री हरि का मूर्तिमान विग्रह है, उसके शाप से विनाश होता है और वरदान से आयु, विद्या, यश, धन और सब प्रकार की संपत्तियां प्राप्त होती हैं। ब्राह्मणों के ही प्रसाद से भगवान श्री विष्णु सदा ब्रह्मण्य कहलाते हैं। जो ब्रह्मण्य अर्थात ब्राह्मणों के प्रति अनुराग रखने वाले देव हैं, गौ और ब्राह्मणों के हितकारी हैं तथा संसार की भलाई करने वाले हैं, उन गोविंद श्री कृष्ण को बारंबार नमस्कार है। जो सदा इस मंत्र से श्री हरि का पूजन करता है, उसके ऊपर भगवान सदा ही प्रसन्न रहते हैं तथा वह भगवान श्री विष्णु का सायुज्य प्राप्त करता है। जो इस धर्म स्वरूप पवित्र आख्यान का श्रवण करता है, उसके जन्म जन्मांतरों के किए हुए पाप नष्ट हो जाते हैं। जो इसे पढ़ता, पढ़ाता तथा दूसरे लोगों को उपदेश करता है, उसे पुनः इस संसार में नहीं आना पड़ता। वह इस लोक में धन, धान्य, राजोचित भोग, आरोग्य, उत्तम पुत्र तथा शुभ कीर्ति प्राप्त करता है। हरे कृष्णा। आज की कथा का यहीं पर समापन करती हूँ। इसके आगे का वृतांत आप कल की कथा में सुनेंगे। उम्मीद करती हूँ आज की कथा आपको जरूर पसंद आई होगी। तो अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर किया कीजिए और अगर संभव हो तो वीडियो को शेयर भी किया कीजिए। और हाँ, कमेंट बॉक्स में राधे राधे तो ज़रूर लिखा कीजिए।